इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे जो हमारा आर ई रेसिस्टर है ना, उसके पैरेलल में और हम एक जो कैपेसिटर है CE या उसको बोल सकते हैं बाईपास कैपेसिटर। तो बाईपास कैपेसिटर को हमें क्या ज़रूरत है कनेक्ट करने की, है ना, ऐसी हमारी क्या रिक्वायरमेंट है, तो उसको हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आ जाते हैं, अब सपोज़ करो यहाँ पर मैं एक वोल्टेज सोर्स भी जो एसी जो हमारा है वोल्टेज सोर्स लगा देता हूँ, तो ये इंडिकेट कर रहा है कि हम इसको एम्पलीफाई कराना चाहते हैं, ठीक। तो एम्पलीफाई कराएंगे तो अब जो आई आई बी जो फ्लो हो रहा था इसमें सिर्फ डीसी था ड्यू टू वीसीसी, ठीक है। पर जब ये भी आएगा सोर्स तो यहाँ पर जो वोल्टेज है, एक तो वोल्टेज वीसीसी और जो भी इधर आएगी, ठीक है, तो ये वोल्टेज थी वी बी ई, यहाँ पर ई टर्मिनल है, ये बी टर्मिनल है और यहाँ पर हमारा सी टर्मिनल है। ये हमारा वीन, तो वीन हमने यहाँ पर अप्लाई किया है, वी बी हमने, ठीक है। अब वी बी के अक्रॉस जो वोल्टेज आएगी उसको बोल सकते हैं वी बी ई तो हमारा डी सी वाला हो गया, तो ये हो गया V B E, V B है इंस्टेंटेनियस, तो V B plus V B E, तो वी बी है ड्यू टू this source, जो इनपुट पे जो वोल्टेज आ रही है ड्यू टू this source, सही है, जो एसी सोर्स हमने यहाँ पर दिया हुआ है एम्पलीफाई करने के लिए। तो सारी जो वैल्यू है, आई बी की वैल्यू है वो भी आपकी हो जाएगी, तो आई बी अभी तक फ्लो हो रहा है ये इस डीसी की वजह से, पर जब एसी सोर्स लगेगा तो आई बी हमारा हो जाएगा इंस्टेंटेनियस, तो I B equals to I B plus I B, A C plus D C. ऐसे ही आई ई, ठीक है, तो आई ई है डी सी वाला और इंस्टेंटेनियस आई बनेगा I equals to I plus I E, ठीक है। तो ये है ड्यू टू this source और आई है ड्यू टू जो हमारा बायसिंग सर्किट है, डीसी बायसिंग सर्किट है वो वाला, तो दोनों करंट फ्लो होंगे। तो है क्या, अब हम यहाँ पर आउटपुट ले रहे हैं इधर भी, तो we output है हमारा यहाँ पर, ठीक। तो we output ले रहे हैं, तो we output में हमारा जो आएगा, जो वोल्टेज सोर्स है, इसको एक तो वी सी ई और प्लस माइनस जो भी होगा, सही है, वोल्टेज अक्रॉस आर ई, तो इसको लिख देता हूँ आई ई आर ई, दोनों आ रहे हैं। इनपुट में यहाँ पर जो भी आ, हमारा फ्लक्चुएशन है, वी बी वाला ये है, तो जो भी वोल्टेज सोर्स अप्लाई करेंगे वो इधर करेंगे, है ना। तो कहने का मतलब है ये दोनों इस तरह का। तो यहाँ पर जो भी फ्लक्चुएशन होगा वो रिफ्लेक्ट होगा वी बी पे, तो वी बी इक्वल्स टू होता है हमारा ये जो वोल्टेज है इनपुट पे, तो इनपुट पे वोल्टेज अब ये हो गई इस एसी सोर्स लगने से। जब हमने डीसी सोर्स लगाया हुआ था तो सिर्फ वी बी थी डीसी वाली, जब हम एसी सोर्स लगाएंगे तो इनपुट पे वोल्टेज हो जाएगी ये, तो इसकी जगह इसको ये लिख देते हैं। तो वी बी इक्वल्स टू है हमारी वी बी, ठीक है, माइनस वी ई। तो वी है यहाँ पर, अब ये क्यों है, ड्यू टू ए सी, ठीक है, तो इंस्टेंटेनियस है। तो अब यहाँ पर दो करंट फ्लो हो रही हैं, तो जो आई है, आई है हमारा इंस्टेंटेनियस करंट, ठीक है, तो इसमें एसी और डीसी दोनों फ्लो हो रही हैं। एसी और डीसी दोनों फ्लो होंगी तो जो डीसी वाली तो फिक्स है, पर जो एसी वाली है वो फ्लक्चुएट होगी अकॉर्डिंग टू इनपुट, तो वो इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी, ठीक है, तो इस तरह का चलेगा क्योंकि वो इस तरह का है, तो इंक्रीज डिक्रीज होगी। तो आर ई के अक्रॉस जो है, जो वोल्टेज का फ्लक्चुएशन आएगा, ठीक है, जो ये वाली है, सही है, तो अब जो इसके अक्रॉस जो वोल्टेज बनेगी वो बनेगी R E multiply by instantaneous emitter current, ये तो आई वेरी करेगा अकॉर्डिंग टू आई, तो ये इंक्रीज या डिक्रीज होगा, ठीक है, तो वो डिपेंड करेगा कि ये पॉजिटिव फेस में है या नेगेटिव फेस में है। अगर पॉजिटिव फेस में है तो ये बनेगा, ठीक है ना, तो ये इंक्रीज होगा, और नेगेटिव फेस में है तो ये क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो जब ये इंक्रीज या डिक्रीज होगा तो वोल्टेज अक्रॉस जो R E multiply by I है ये भी आपकी इंक्रीज या डिक्रीज होगी, ठीक है ना। तो इंक्रीज डिक्रीज होगी तो इसका आउटपुट पे इफेक्ट आएगा, ठीक है, जो आउटपुट है वो फ्लक्चुएट होगा इसकी वजह से, जो कि नहीं होना चाहिए था, है ना। और इनपुट जो है यानी जो वीबी है वो भी हमारा फ्लक्चुएट होगा, जो इनपुट है इस आर ई की वजह से, क्योंकि कभी इंक्रीज होगा कभी डिक्रीज होगा। तो ये यहाँ पर जो आई है ये वाला जो है ये करंट फीडबैक का काम कर रहा है, ठीक है, तो इसको करंट फीडबैक सर्किट बोलते हैं, तो करंट फीडबैक का काम कर रहा है। तो अब यहाँ पर जब पहले हम कलेक्टर वाला जो हमने एक पढ़ा है उसमें कलेक्टर जो फीडबैक वाला था, है ना, तो कलेक्टर टू बेस जो बायसिंग सर्किट था, तो वहाँ पर हम कहीं इस पर कैपेसिटर नहीं लगा सकते थे क्योंकि दोनों टर्मिनल थे। और यहाँ पर जो है आ, मतलब उस केस की बात कर रहा हूँ जो कलेक्टर बेस वाला है, उसमें हम लगा नहीं सकते थे। तो अब कैपेसिटर नहीं लगा सकते, अगर कैपेसिटर लगा देते तो डीसी जो करंट है आईबी वो फ्लो नहीं होता, और वो फ्लो नहीं होता तो जो हमारा ऑपरेटिंग पॉइंट है वो सेट नहीं होता, ठीक है, तो उसको नहीं लगा सकते थे किसी भी तरीके से। यहाँ पर ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर दिक्कत क्या है, यहाँ पर सिर्फ क्या है, जो भी करंट आ रही है वो यहाँ पर सिंक हो रही है ग्राउंड में, ठीक है, तो बाकी सर्किट से तो कोई लेना देना है ही नहीं, जो आईसी और आईबी जो फ्लो हो रही है वो तो हो ही रही है, ठीक है, और ये सीधी डायरेक्टली क्या हो रही है, सिंक हो रही है। तो यहाँ पर क्या करें, यहाँ पर एक हम कैपेसिटर लगा दें, तो कैपेसिटर का नाम दे दिया CE। तो करंट फ्लो अगर इस तरह हो रही है तो ये, ठीक है, तो इस तरह का है। तो इसमें क्या होगा, जो आई जो फ्लो हो रहा है, अब यहाँ पर जो फ्लो होगा रेसिस्टर में वो होगा डीसी। अब इस, इस पॉइंट पे जो करंट है वो है हमारी आई ई इंस्टेंटेनियस, यानी I E plus I A C, जो ए सी, ए सी करंट है ड्यू टू this source, है ना, ए सी एमीटर करंट। तो यहाँ पर तो इस पॉइंट पर दोनों फ्लो हो रहे हैं, पर रेसिस्टर में फ्लो होगा सिर्फ आई ई डी सी वाला, और कैपेसिटर में फ्लो होगा आई ई ए सी वाला। अब क्यों फ्लो होगा उसको समझ लो।
करंट फ्लो उसी में ही होता है जिसका अगर दो पैरेलल में लगे हुए हैं रेसिस्टेंस या इम्पीडेंस, तो करंट फ्लो जो आपका है ना हैवी करंट फ्लो होगा वो जिसका रेसिस्टर कम होगा उसमें करंट फ्लो होगा। अब जो हमारा कैपेसिटर है, कैपेसिटर आर तो है ही आर, जो एक्सी होता है एक्स इक्वल्स टू होता है one by one divide by two pi F C. तो अगर आप फ्रिक्वेंसी इंक्रीज करोगे तो एक्सी की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो इसका मतलब है जो इसका रेसिस्टेंस है या इम्पीडेंस है, एक तरह से बोल सकते हैं इम्पीडेंस बोल सकते हैं, है ना, वैसे तो कैपेसिटेंस होता है, है ना, ये वाला, तो वो क्या हो रहा है, वो रिड्यूस होगा। तो अब क्योंकि ये, ये जो फ्रिक्वेंसी है वो किलोहर्ट्ज़ की रेंज में मान लेते हैं, तो किलोहर्ट्ज़ की रेंज में है तो ये अपने आप ही ऑटोमेटिकली, ठीक है, जो इसका एक्सी है वो आर के कंपैरिजन में एसी के लिए सही है, तो आर है इंक्रीज और जो एक्सी है वो डिक्रीज होता जाएगा जैसे जैसे फ्रिक्वेंसी इंक्रीज होती जाएगी। अब जो एसी करंट है वो हमारा फ्लो होगा कैपेसिटर में, ठीक है, जो एसी करंट है वो फ्लो होगा कैपेसिटर में क्योंकि उसी के लिए ही रिड्यूस हुआ है। डीसी जो है, डीसी के लिए क्या है, जो इसका रेसिस्टेंस है, डीसी के लिए रेसिस्टेंस है, एफ की वैल्यू है जीरो, तो ये है इनफाइनाइट, तो ओपन सर्किट है, तो ओपन सर्किट में तो फ्लो होगा नहीं, उसके लिए तो कंडक्टर की जरूरत पड़ेगी। तो कंडक्टर हमारा जो डीसी जो करंट है वो फ्लो होगा रेसिस्टर में ही, ठीक। तो डीसी करंट रेसिस्टर में फ्लो होगा क्योंकि उसके लिए जो कैपेसिटर है वो क्या है, ओपन सर्किट है, ठीक है, यानी इनफाइनाइट रेसिस्टेंस, बहुत ज़्यादा लार्ज रेसिस्टेंस है। तो इधर डीसी फ्लो होगा नहीं, डीसी फ्लो होगा सिर्फ आरई में, और एसी जो है एसी फ्लो होगा आरई को छोड़ के कैपेसिटर में, वो इसलिए क्योंकि जो इसका जो कैपेसिटेंस है या इम्पीडेंस है वो आरई के कंपैरिजन में बहुत लेस है, तो सारा का सारा जो आपका एसी है वो है ना, मोस्टली जो एसी है ऐसा बोल सकते हैं, वो फ्लो होगा इसमें, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो आरई के अक्रॉस जो वोल्टेज है उसमें फ्लक्चुएशन नहीं होगा, क्योंकि जो हमारा बाईपास कर दिया हमने, जो हमारे एसी कंपोनेंट थे है ना, एमीटर के, एमीटर करंट के एसी कंपोनेंट जो है वो हमने क्या कर दिए, बाईपास कर दिए। तो बाईपास कर दिए तो आरई के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो प्योरली डिपेंड करेगी आई पे। तो यहाँ पर अब ये हमने वापस इसको आई बना दिया, तो अब ये फ्लक्चुएट होगा नहीं, क्योंकि जो बायसिंग जो है डीसी वोल्टेज सोर्स है ये सब फिक्स है, तो ये वेरी नहीं करते, ये वेरी नहीं करते तो ये फिक्स रहेगा, ये फिक्स रहेगा तो आउटपुट पे और इनपुट पे कुछ भी फ्लक्चुएशन नहीं होगा, यानी वीबी पे कोई फ्लक्चुएशन नहीं होगा, है ना, क्योंकि आर ई की जो वैल्यू है, जो वी आर ई की वैल्यू है वोल्टेज अक्रॉस, या वी ई कह सकते हो इसको, जो वी की जो वैल्यू है वो फ्लक्चुएट नहीं हो रही है।
ठीक है ना। तो वी की वैल्यू फ्लक्चुएट नहीं हो रही है तो वी बी की वैल्यू जो भी है वो इसके अकॉर्डिंग फ्लक्चुएट होगी, अब इसके अकॉर्डिंग फ्लक्चुएट नहीं होगी। और ऐसे ही आउटपुट जो है वो जो वी सी की वैल्यू है उसके अकॉर्डिंग फ्लक्चुएट होगा, इसके अकॉर्डिंग फ्लक्चुएट नहीं होगा, क्योंकि यही जो है हमारा थ्रू आउट ऑपरेशन वो हमारा फिक्स रहेगा, ठीक है। तो यही रीज़न है बाईपास कैपेसिटर को ऐड करने का। ये क्या करता है, ये सिंक करा देता है या बाईपास करा देता है एसी कंपोनेंट को, जिससे कि वोल्टेज अक्रॉस आर ई या वी वोल्टेज जो है अनअफेक्टेड रहती है एसी कंपोनेंट से, ठीक है जी। तो बस ये इसलिए हम बाईपास कैपेसिटर ऐड करते हैं।